सोशल मीडिया पर आज एक अलग ही बात छिड़ गई। Javed Akhtar और शबाना आजमी की पोती सामने आई और कहा कि ये Javed Akhtar शबाना आजमी की जो पोती है, इसमें कपड़े पहनने की तमीज़ नहीं है। जिस लड़की का फोटो पोती कहकर शेयर किया जा रहा है, वो लड़की खुद भी एक Actress है और हाल ही में सोशल मीडिया पर उस लड़की को ट्रोल किया गया था, कपड़े पहनने की तमीज़ उसे सिखाई गई थी। मैं बात कर रही हूँ उर्फी जावेद की। Bigg Boss contestant Urfi Javed अपने कपड़ों के लिए ट्रोल हुई। छोटा सा जैकेट पहना, अंदर से ब्रा भी नजर आ रही थी और लोगों ने कहा ये क्या बेहुदा कपड़े पहने हैं, जिसके बाद उर्फी जावेद को सोशल मीडिया पर लोगों ने काफ़ी खरी खरी सुनाई। अब उर्फी जावेद की ये वीडियो इतनी वायरल हो रही है और कुछ लोगों ने उर्फी जावेद को Javed Akhtar और शबाना आजमी की पोती कहा है और ये कहते हुए ट्वीट भी किया है कि ये देखिए Javed Akhtar जो आरएसएस और इंडिया के जो हिंदू ग्रुप है उनको तालिबानियों से कंपेयर करते हैं, लेकिन अपनी पोती को कपड़े पहनने की तमीज़ नहीं सिखा सकते। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि इस तरह के कई सारे ट्वीट्स हुए। ये ट्वीट इतना वायरल हुआ, इस ट्वीट पर उर्फी जावेद ने रिएक्ट करते हुए कहा कि मुझे खुशी है कि लोग मेरे सरनेम को Javed Akhtar से जोड़ रहे हैं और मुझे उनका फैमिली मेंबर मान रहे हैं। वहीं अब शबाना आजमी को भी इस मामले पर आकर क्लैरिटी देनी पड़ी है और शबाना आजमी ने कहा है कि उर्फी जावेद नाम की इस लड़की से हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये हमारी पोती नहीं है, नाम के अलावा हमारे अंदर कोई भी सिमिलैरिटी नहीं है। सोशल मीडिया पर कुछ इस तरीके से उर्फी जावेद को लेकर आज एक बार फिर से बवाल मच गया। आपको बता दें कि Javed Akhtar पर इस वक्त ऑलरेडी सोशल मीडिया पर लोग बहुत गुस्सा निकाल रहे हैं, उन पर दबाव है माफ़ी मांगने का। जब से उन्होंने आरएसएस और दूसरे हिंदू संगठनों को तालिबान से कंपेयर किया है, तब से उनके घर के बाहर नारे लगवाए हैं और ये भी कहा गया है कि या तो माफ़ी मांगे नहीं तो लीगल केस होगा।